हेलो दोस्तों, नमस्कार। Devyam IAS टीम की तरफ से आप सभी का स्वागत है। मेरा नाम है Akash Srivastava. तारीख है आज 11 नवंबर 2022 और हम बात कर रहे हैं The Hindu के डेली Editorial Analysis को आसान भाषा में समझने की। इसका फ्री pdf और दूसरे वैल्यू एडेड मटेरियल आपको हमारे टेलीग्राम ग्रुप में मिल जाएगा, लिंक डिस्क्रिप्शन में दिया हुआ है। आगे बढ़ने से पहले चैनल को लाइक, शेयर और सब्सक्राइब करना ना भूलें, जिससे क्वालिटी कंटेंट आप तक रेगुलरली पहुंचता रहे। आज के सेशन में The Hindu के दो Editorial आर्टिकल को कवर किया जाएगा। पहला अनलॉन्डर्ड ट्रुथ और दूसरे Editorial आर्टिकल में बात होगी forgotten in India after fighting from world trenches. One by one दोनों ही Editorial आर्टिकल के क्रक्स को आसान भाषा में समझने का प्रयास करेंगे। चलिए शुरू करते हैं आज के सेशन को। पहला Editorial आर्टिकल अनलॉन्डर्ड ट्रुथ, अनचाहे सच। Central agencies should reflect about the way they are used for political ends. केंद्रीय एजेंसियों को इस बारे में चिंतन करना चाहिए कि उनका इस्तेमाल राजनीतिक फायदे के लिए कैसे किया जाता है। आर्टिकल में बात हो रही जिस तरीके से sanjay raut, इनको अभी कोर्ट द्वारा राहत दी जाती है, ईडी द्वारा इनको जेल हो गई थी और बेसिकली पूरे आर्टिकल में इसी मुद्दे को लेकर इर्द गिर्द डिस्कशन हुआ है। बात हो रही है कि स्पेशल कोर्ट द्वारा इस नतीजे पर पहुंचा जाता है जो कि PMLA, Prevention of Money Laundering Act, इसकी सुनवाई कर रही थी मुंबई में और कई सारे कोर्ट द्वारा टिप्पणियां की जाती हैं, गंभीर टिप्पणियां, जिस तरीके से प्रवर-, प्रवर्तन निदेशालय ईडी इन्फोर्समेंट डायरेक्टोरेट कार्य कर रहा है। और जब बेल दी जाती है sanjay raut को तो बेसिकली इवन जो इनका अरेस्ट ईडी के द्वारा है, स्पेशल कोर्ट द्वारा उसको इलीगल भी ठहराया जाता है। और साथ में ये भी बात कही जाती है कि कोई भी ऐसा रीज़न नहीं था कि इनको इन्फोर्समेंट डायरेक्टोरेट द्वारा मनी लॉन्ड्रिंग केस में गिरफ्तार किया जाए। साथ ही साथ में जब इनकी बेल होती है, बेल के ही समय स्पेशल जज एमजी देशपांडे इनके द्वारा ये टिप्पणी की जाती है कि ईडी को त्वरित रूप से जिस तरीके से बॉम्बे हाई कोर्ट के द्वारा जब इनकी टिप्पणी आती है तो उसके तुरंत बाद ईडी द्वारा जो बॉम्बे हाई कोर्ट है, उच्च हाई कोर्ट, वहां पर इस फैसले के खिलाफ ईडी पहुंच जाता है। किंतु जैसा कि देशपांडे जी द्वारा जो भी निर्णय दिया गया, एक लेंदी निर्णय था और काफ़ी डिटेल में बहुत सारी बातें, इनफ मटेरियल प्रोवाइड किया गया कि जो भी चार्जेस लगाए गए हैं अपोजिशन पार्टी के द्वारा और साफ-साफ जज द्वारा ये भी लिखा गया कि जो केंद्रीय एजेंसीज होती हैं इनका इस्तेमाल जो किया जा रहा है कि किस तरीके से जो राजनीतिक गलियारों में जो अपोजिशन के लोग होते हैं उनको टारगेट किया जाए, उनको डराया जा सके। और इसमें आगे आर्टिकल में भी बात हो रही है कि जज द्वारा ये भी कहा जाता है कि इनके खिलाफ जो क्रिमिनल केस लगाया गया है बेसिकली ऐसा कोई ग्राउंड नहीं बनता है। और sanjay raut के साथ साथ प्रवीण राउत की भी बेल हो जाती है। और बेसिकली बात ये कही जा रही है कि एक जो सिविल डिस्प्यूट का मामला हो सकता था उसको क्रिमिनल केस में बदल के इनकी गिरफ्तारी ईडी द्वारा जो की गई है वो पूरी तरीके से बिना किसी रीज़न के इवन गैर कानूनी भी थी। और आगे अब ये बात कही जा रही है कि ईडी का अपना तर्क है कि sanjay raut द्वारा मुंबई में एक चौल के खरीद फरोख्त में जो कि 1000 करोड़ से ऊपर का लेन देन होता है उसमें से 95 करोड़ इनकी वाइफ और दूसरे अन्य लोगों के द्वारा उसको व्यक्तिगत एसेट खरीदने में खर्च कर दिए जाते हैं। अब आगे ये बात कही जा रही है कि जिस तरीके से जो गैर बीजेपी पॉलिटिकल लीडर्स हैं उनको लगातार केंद्रीय एजेंसियों द्वारा टारगेट किया जा रहा है, जिस तरीके से कई वकील और एक्टिविस्ट को भी अरेस्ट किया गया है इवन टेररिस्ट, टेररिज्म जैसे गंभीर मामलों में, और जो मेन स्ट्रीम पॉलिटिकल अपोनेंट होते हैं उनके यहाँ अक्सर देखा जाता है कि जिस तरीके से टैक्स रेड होती है, मनी लॉन्ड्रिंग के केसेस में उनको डाला जाता है। बेसिकली बात हो रही है कि जब मनी लॉन्ड्रिंग केस की जब बात होती है तो इसमें ईडी को ये अधिकार हो जाता है कि वो एक केस को रजिस्टर कर सकता है जब भी कोई एफआईआर अगर पुलिस के द्वारा की जाती है, और इसी के तहत वो गिरफ्तारी भी कर सकता है। स्पेशल जज द्वारा ये भी बात को नोट किया गया कि बात जब आती है कि किसी की गिरफ्तारी करना है तब प्रवर्तन निदेशालय बहुत फुर्ती दिखाता है, लेकिन जब अब गिरफ्तारी के बाद आगे की ट्रायल की बात आती है तो वो अत्यधिक सुस्त हो जाता है। ऐसा लगता है कि जो ईडी के ऑफिसर हैं उनको सिर्फ दो ही धाराएँ पता है। पहला सेक्शन 19 की बात हो रही है जो कि ईडी को अरेस्ट करने की शक्ति देती है, दूसरा सेक्शन 45 की बात हो रही है जो कि बेल न मिल पाए इसके लिए कंडीशन ईडी द्वारा तैयार किया जाता है। लेकिन उनको गिरफ्तारी के बाद प्रॉपर ट्रायल करना चाहिए, इसकी भावना से ईडी ऐसा लगता है कि खुद को दूर रखता है अथवा अनभिज्ञ जताता है। ऐसी टिप्पणी, गंभीर ये टिप्पणी मानी जाएगी जो कि एक जज द्वारा आती है। और चूँकि जिस तरीके से मामला आ रहा है, लगातार आरोप प्रत्यारोप का दौर चल रहा है, बेसिकली ये भी जो सेंट्रल एजेंसीज हैं उनको अपनी ज़िम्मेदारी को समझना होगा और सिर्फ और सिर्फ खुद को जो राजनीतिक पार्टियाँ हैं केंद्र में या जो प्रभावी पार्टियाँ रहती हैं उनके हाथों की कठपुतली बनकर नहीं रह जाना चाहिए। अगले आर्टिकल में बात होगी forgotten in India after fighting from world trenches, दुनिया की खाइयों से लड़ने के बाद भारत में भूल गए। आज तारीख है 11 नवंबर और आज ही के दिन इलेवेंथ आवर, ग्यारहवें घंटे में, ग्यारहवें दिन, ग्यारहवें महीने के 1918 की बात हो रही है, जब प्रथम विश्व युद्ध समाप्त होता है। बेसिकली अब विश्व युद्ध की बात हो रही है, त्रासदियों की बात होगी, जो सेनाएँ विभिन्न देशों से उसमें पार्टिसिपेट किए थे उनके बलिदानों का चर्चा होगा। और ऐसे में भारतीय जो योगदान रहा, जिस तरीके से चाहे वो यूरोप हो, अफ्रीका हो, पश्चिम एशिया हो, एशिया हो, यहाँ पर बहुत सारे भारतीय वीरों ने अपनी प्राणों की आहुति दी थी और लगभग 10 मिलियन बैटलफील्ड डेथ होती है प्रथम विश्व युद्ध में और लगभग 15 मिलियन, एक मिलियन में 10 लाख संख्या होती है, तो इतने मारे जाते हैं द्वितीय विश्व युद्ध में। और बहुत सारे देश हैं जो आज के दिन को 11 नवंबर को अपने देश से जो वीरों ने आहुति दी है उनके सम्मान में राष्ट्रव्यापी मौन आयोजित करते हैं और उनको उन सम्मान देते हैं, पर भारत में ऐसा नहीं देखने को मिलता है। कुछ जगहों की बातें छोड़ दी जाए, अगर आर्मी कैंटोनमेंट की बात छोड़ दी जाए, साथ साथ में कलकत्ता में जो ब्रिटिश काउंसलेट है वहाँ पर छोड़ के शेष भारत में ऐसा कुछ देखने को नहीं मिलता। जबकि भारतीय बलिदानों की बात करें तो लगभग लगभग एक लाख इकसठ हजार इतने लोगों ने अपने प्राणों की आहुति दी थी इन युद्धों में। और आज़ादी के 75 वर्ष बीत जाते हैं और अब ये ऐसा समय आ गया है कि जो बलिदान दी गई है विश्व युद्ध में भारतीयों के द्वारा और जो अभी तक बैकएंड पे देखने को मिलता है, पर्दे के पीछे देखने को मिलता है, उसको अब ज़रूरत आ गई है कि हम उसको मेन स्टेज पे ला सकें, इन वीरों के शहादत को याद कर सकें। और सिर्फ हम इसको विश्व युद्ध के रूप में ध्यान करते हैं, किंतु ये भारतीयों की भी युद्ध थी।
और अब ये बात हो रही है जिस तरीके से इन दोनों संघर्षों की बात हो रही है कि एक तरफ विश्व युद्ध चल रहा था, चाहे वो फर्स्ट world war की बात करें या सेकंड world war की बात करें, दूसरी तरफ इसके पैरेलल में ही भारतीय वीरों द्वारा स्वतंत्रता संग्राम भी चलाया जा रहा था। और इन दोनों संघर्षों पर भारतीय मितव्ययिता वैश्विक मंच पर फांसीवाद से लड़ने में भारतीय योगदान और घर पर स्वतंत्रता के लिए राष्ट्रवादी आंदोलन के बीच असहज संबंधों से उत्पन्न होती है। पहले की सफलता दूसरे की कीमत पर आती दिख रही है। यह महान युद्ध के दौरान समर्थन के बदले में भारत के लिए अधिक स्वायत्तता की राष्ट्रवादी अपेक्षाओं के विश्वाघात, विश्वासघात के साथ शुरू होता है। हम सभी को पता है कि जिस तरीके से ये प्रॉमिस किया गया था कि world war में अगर इंडियंस सपोर्ट करेंगे तो उसके बाद हमको आज़ाद किया जाएगा, पर ऐसा होता नहीं है। और लॉर्ड लिनलिथगो जब द्वितीय विश्व की बात आ रही है तब जर्मनी के विरुद्ध ये युद्ध छेड़ देते हैं। भारतीयों की बिना मर्जी जाने, बिना इंडियन लीडर से कंसल्ट किए भारतीयों को वो युद्ध में झोंक देते हैं। और ये भी आगे बात कही जा रही है जिस तरीके से भारतीयों को भारतीयों के विरुद्ध ला दिया गया था विश्व युद्ध के दौरान में, जब नेताजी की आज़ाद हिंद फौज जो एक्सिस पार के साथ मिल गई थी इस उम्मीद में कि शायद आज़ादी इस रास्ते भी आ सकती है, और जब ऐसा नहीं होता है तो बेसिकली जो भारतीयों की पार्टिसिपेशन रहती है युद्ध में वो इस वजह से नहीं होती है कि हम युद्ध में पार्टिसिपेट एक तरफ करेंगे, दूसरी तरफ जो कॉलोनियल रूल है उसको भी एक्सटेंड कर दिया जाएगा। या किसी भी भारतीय के मन मस्तिष्क में ये चल रहा था कि हम युद्ध में इसलिए सम्मिलित होंगे ताकि ब्रिटेन साम्राज्य की रक्षा की जा सके, बल्कि वो युद्ध था जो भारतीय भूमि पर हो रहा था भारत को बचाने के लिए। और फिर भी कई बार ऐसा हो रहा है कि ज़्यादातर लोगों के दिमाग में ये बात चल रही है कि वो किसी और की लड़ाई थी, किसी और जगह पर हो रही थी। और इसी नाते जब इतिहास की किताबों में देखा जाता है तो विश्व युद्धों में भारतीयों के जो कंट्रीब्यूशन है ये नदारद दिखता है। लगभग डेढ़ मिलियन लोग वॉलंटरी किए थे इन युद्धों में लड़ने के लिए। भारत जो वीर थे उनको मोबिलाइज किया गया था जब ब्रिटेन द्वारा जर्मनी पर युद्ध की घोषणा कर दी जाती है उसके चार दिन बाद।
नेशनल जो लीडर हैं उनके सपोर्ट आता है, उनसे बात की जाती है। उसके बाद इवन महात्मा गांधी भी इस बात के लिए राज़ी हो जाते हैं कि ऐसे समय पे भारतीयों को ब्रिटेन की सहायता करनी चाहिए। पूरे जोशो खरोश के साथ युद्ध को लड़ा जाता है, चाहे वो यूरोप हो, वेस्ट एशिया हो, नॉर्थ अफ्रीका हो, सब जगहों पर। इवन 11 विक्टोरिया क्रॉस भी भारतीयों को मिलता है। चौहत्तर हजार कभी घर लौट कर ही नहीं आए। भारत सबसे बड़ी सेना को जुटाता है, ढाई मिलियन, पच्चीस लाख द्वितीय विश्व युद्ध के लिए। और इवन भारतीयों की जब बात होती है तो सत्तासी हजार जो लोग मर जाते हैं भारतीयों की, जो 25 लाख की सेना जुटाई जाती है, पच्चीस, टू पॉइंट फाइव मिलियन की, सत्तासी हजार उसमें से कभी लौट कर भी नहीं आते हैं। इकतीस विक्टोरिया क्रॉस दिया जाता है, पंद्रह प्रतिशत जो पूरी विक्टोरिया क्रॉस दिया गया था वो अनडिवाइडेड जो भारत था उसमें आता है। और ऐसे में बिना भारतीय सैनिकों के सहयोग के विश्व युद्ध की शायद जो भी परिणाम आए हैं उसमें काफ़ी अंतर पड़ सकता था। ऐसा इवन फील्ड मार्शल ऑकिनलेक द्वारा भी माना जाता है, जो कि भारत में ब्रिटेन के अंतिम commander in chief Indian army के रहे थे। और ये बात ऐसा नहीं है कि तुरंत आवेश में कही गई हो, साल भर बाद जब इंटरव्यू उनके साथ हुआ था उस समय इस बात को माना गया था। फिर भी भारत के इतिहास में इस बात का कहीं पर भी जिक्र देखने को नहीं मिलता है। ब्रिटेन में कुछ हद तक इस बात को रिकॉग्नाइज करते हुए देखा जाता है। इवन जैसे कि जब कॉमनवेल्थ की बात आती है, कॉमनवेल्थ का कंट्रीब्यूशन का क्या रहा ब्रिटेन में, वहाँ पर इसकी चर्चा देखने को मिलती है। साथ ही साथ में मेमोरियल भी वहाँ पर लगाया गया है कॉमनवेल्थ मेमोरियल गेट पे, और जो कि बकिंघम पैलेस तक वो रास्ता जाता है। और एक कैनोपी भी है वहाँ पर जिसमें कई लोगों के नाम भी दर्ज किए गए हैं, और जो कि कॉमनवेल्थ रेसिपिएंट हैं जॉर्ज और विक्टोरिया क्रॉसेस के। और भारतीय अगर इतिहास की हम बात करते हैं तो ऐसा लगता है कि शायद वो यहाँ पर नहीं पहुँच पा रहे। आगे ये बात कही जा रही है कि ब्रिटेन ये ग्रेटफुल ज़रूर रहा, भारतीय जो योगदान रहा, लेकिन भारत अपने ही लोगों के द्वारा जो योगदान दिया गया है उसको एक्नॉलेज शायद नहीं कर पा रहा। और अब ये भी बात कही जा रही है कि ऐसा नहीं है कि ब्रिटेन ने 11 विक्टोरिया क्रॉस दे दिया तो ब्रिटेन की भावना बहुत शुद्ध थी, पर वास्तविकता में ब्रिटेन द्वारा भारतीयों के साथ छल हुआ था।
जो भारतीय नेशनलिस्ट लीडर थे, उन्होंने इस होप में सपोर्ट के लिए लोगों का आह्वान किया था कि इसके बाद ही जैसा कि प्रॉमिस था कि हमको आज़ादी मिल जाएगी, पर ऐसा होता नहीं। इवन world war के बाद तुरंत मार्शल लॉ लगा दिया जाता है। प्रथम विश्व युद्ध के बाद जलियांवाला बाग जैसा कांड होता है। और किंतु किसी भी तरीके से, किसी भी तर्कों से, किसी भी इतिहास के पन्नों में अगर जाए तो हम उस शहादत को कहीं से भी कम नहीं कर सकते जो इन विश्व युद्धों में भारतीयों ने की। और ऐसे बहुत से योद्धा जो बाहर जाते हैं ब्रिटिश सोल्जर के साथ, ब्रिटिश जो सैनिक होते हैं उनके साथ कंधे से कंधा मिलाकर लड़ते हैं और जब घर लौटते हैं तब उनको इस बात का भी ज्ञान होता है कि जो हमारे कॉलोनियल मास्टर हैं और जो हम हैं, वास्तविकता में कोई अंतर नहीं है। किंतु जब भारतीयों द्वारा ही उनकी योगदान को नगण्य किया जाता है तो वास्तव में हम उन वीरों को कई साल पीछे फिर से जो कॉलोनियल मानसिकता है उसके गिरफ्त में ढकेल देते हैं। और अभी द्वितीय विश्व युद्ध में भारत को जापानी जो फोर्स थी उसके द्वारा एक गंभीर खतरा भी हो जाता है जब जापानी फोर्स बर्मा तक पहुंच जाती है। और उसके बाद इम्फाल और कोहिमा में उसके विरुद्ध ब्रिटिश इंडियन आर्मी, जिसमें कि बहुत संख्या में भारतीय वीर ही थे, उसको रोकते हैं और काफ़ी गंभीर युद्ध देखने को मिलता है। बहुत सारे इसमें रक्तपात होता है। इसी कॉमनवेल्थ सिमेट्री की अगर हम बात करते हैं जो कि गैरिसन हिल कोहिमा में लिखा गया है, एक वहाँ पे एपिटेफ है जिसमें जॉन मैक्सवेल एडमंड द्वारा एक पंक्तियाँ लिखी गई हैं इनके नाम से। जब आप घर जाइएगा तो लोगों को ज़रूर बताइएगा हमारे बारे में और ये कहिएगा कि आपके कल के लिए हमने अपने आज को बलिदान कर दिया और आज हमारा जो आज जो बना है वो उस नींव पर तैयार है जो इन वीरों के बलिदान से तैयार होता है। ऐसे में ये एक समय आ चुका है कि विश्व युद्धों में भारत के अपार योगदान का सम्मान करने और इसे इतिहास के फुट नोट से मुख्य मंच पर ले जाने का समय है। आज के हिंदू के एडिटोरियल आर्टिकल में इतना ही। अंत तक बने रहने के लिए धन्यवाद।